नमस्कार, आज हम शुरू करने जा रहे हैं C D P की क्लास। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। शुरू करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। विकास के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सार्थक सत्य है? ऑप्शन ए है यह पूर्वानुमान प्रारूप के अनुसार नहीं होता है। ऑप्शन बी है यह अनुवांशिकी और वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम है। ऑप्शन सी है सभी व्यक्ति समान दर से विकास करते हैं। ऑप्शन डी है विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर अग्रसर होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यह अनुवांशिकी और वातावरण की अंतःक्रिया का परिणाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बालक जिसे मानव संपर्क से पृथक बड़ा किया गया है प्राय दीर्घकाल तक अत्यधिक भाषा की कमी को दर्शाता है, जो बाद में भाषा उद्भाषण अनुभवों द्वारा पूर्ण रूप से बिरले की पूरी होती है। यह साक्ष्य भाषा कौन से विकास के कौन से पक्ष को बल देता है? ऑप्शन ए है वातावरणीय, ऑप्शन बी है जैविकीय, ऑप्शन सी है अतः क्रियावादी, ऑप्शन डी है व्यवहारिक। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वातावरणीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से शिक्षण अधिगम व्यूहरचना कौशल सृजनात्मकता के विकास में बाधा पहुंचती है? ऑप्शन ए है विद्यार्थियों को लचीले ढंग से चिंतन में सहायता करना, ऑप्शन बी है विद्यार्थियों को जोखिम उठाने के लिए प्रोत्साहित करना, ऑप्शन सी है शिक्षण अधिगम के दौरान विद्यार्थियों को अंतर अति नियंत्रित करना, ऑप्शन डी है विद्यार्थियों को अर्धव्यवसायी और विलंब संतुष्टि हेतु मार्गदर्शन प्रदान करना। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, शिक्षण अधिगम के दौरान विद्यार्थियों को अति नियंत्रित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संवेग की प्रकृति निम्नलिखित में से कौन से कथन से सही रूप से प्रकट होती है? ऑप्शन ए है कुछ कुछ एक संवेगों का ही व्यवहारात्मक पक्ष होता है। ऑप्शन बी है संवेग जीव का स्थायी अवस्था है। ऑप्शन सी है संवेगात्मक प्रकटीकरण के अधिगम द्वारा परिवर्तित नहीं कर सकते। ऑप्शन डी है प्रत्येक संवेग के साथ एक भावना निहित होती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, प्रत्येक संवेग के साथ एक भावना निहित रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालकों की सामाजिक दक्षता के विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सी परवरिश शैली अधिकतम प्रभावित है? ऑप्शन ए है अधिनायकवादी, ऑप्शन बी है लापरवाह, ऑप्शन सी है प्राधिकारिक, ऑप्शन डी है कृपालु। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्राधिकारिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण संरचनात्मक निर्माणात्मक आकलन के लिए उपयुक्त प्रतीत नहीं होता है? ऑप्शन ए है प्रश्नोत्तरी, ऑप्शन बी है मानदंड संदर्भित परीक्षण, ऑप्शन सी है समूह परिचर्चा, ऑप्शन डी है वार्तालाप। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मानदंड संदर्भित परीक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोमस्की के अनुसार भाषा अर्जित करने की एक अंतर्जात क्षमता जो मानव को जैविक वंशागति के फलस्वरूप प्राप्त हमारी द्वितीय क्षमता है को कहते हैं। ऑप्शन ए है भाषा अनुकूलन श्रेणी, ऑप्शन बी है भाषा अर्जन साधन, ऑप्शन सी है भाषा स्वीकार्य इच्छा, ऑप्शन डी है भाषा अर्जन क्षेत्र। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भाषा अर्जन साधन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, समावेशन का तात्पर्य है एक विशेष आवश्यकता वाले बालक को नियमित कक्षा में शिक्षित करना। ऑप्शन ए है कुछ समय के लिए, ऑप्शन बी है अधिकांश समय के लिए, ऑप्शन सी है पूरे समय के लिए, ऑप्शन डी है विद्यालय में सामाजिक गतिविधियों के दौरान। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पूरे समय के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पूरक अधिगम नियम थॉर्नडाइक द्वारा प्रतिपादित किया गया है? ऑप्शन ए है तत्परता का नियम, ऑप्शन बी है बहु अनुक्रिया का नियम, ऑप्शन सी है अभ्यास का नियम, ऑप्शन डी है प्रभाव का नियम। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बहु अनुक्रिया का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम अयोग्यता निर्योग्यता उपयुक्त रूप से परिभाषित की जा सकती है। ऑप्शन ए है यह बाह्य है और शैक्षिक और सांस्कृतिक वंचना से होती है। ऑप्शन बी है यह आंतरिक है और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के दुष्क्रिया से होती है। ऑप्शन सी है यह बाह्य है और संवेगिक विक्षोभ बाधा से होती है। ऑप्शन डी है यह आंतरिक है और मानसिक मंदता से होती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यह आंतरिक है और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के दुष्क्रिया से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बुद्धि की कौन सी श्रेणी हावर्ड गार्डनर द्वारा उनके बहुबुद्धि सिद्धांत में नहीं सुझाई गई है? ऑप्शन ए है गणितीय कौशल, ऑप्शन बी है संगीत कौशल, ऑप्शन सी है अंतर्वैयक्तिक कौशल, ऑप्शन डी है व्यवहारिक कौशल। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी व्यवहारिक कौशल। जो हावर्ड गार्डनर है उन्होंने आठ प्रकार की जो है बुद्धि बताई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाइगोत्स्की के अनुसार वह कार्य जो बालक अकेले के लिए अत्यधिक कठिन है परंतु किसी प्रौढ़ और अधिक कुशल साथी की सहायता से करना संभव हो कहलाता है। ऑप्शन ए है निर्देशित सहभागिता, ऑप्शन बी है स्कैफोल्डिंग पाड़ या ढांचा, ऑप्शन सी है आसन विकास क्षेत्र, ऑप्शन डी है अंतः व्यक्तिनिष्ठता। राइट आंसर हो जाएगा option B scaffolding. Next question है, समस्या समाधान में निम्नलिखित में से कौन सा पद सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन ए है आंकड़ों का एकत्रीकरण करना, ऑप्शन बी है परिकल्पनाओं का निर्माण करना, ऑप्शन सी है सत्यापन और सामान्यीकरण करना, ऑप्शन डी है उद्दीपक के प्रति अनुक्रिया करना। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास यहाँ पर ऑप्शन डी उद्दीपक के प्रति अनुक्रिया करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम है। ऑप्शन ए है जो हम आ, कुछ हम जानते हैं वह सब अधिगम क्रिया किया हुआ है। ऑप्शन बी है व्यवहार ज्ञान और कौशल पर तुलनात्मक स्थायी प्रभाव है। ऑप्शन सी है प्रत्यक्ष रूप से अवलोकन और मापन योग्य है। ऑप्शन डी है विशिष्ट आयु स्तर तक सीमित है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी व्यवहार ज्ञान और कौशल पर तुलनात्मक स्थायी प्रभाव है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम की सामाजिक निर्मितिवादी उपागम की विशेषता है। ऑप्शन ए है अधिगम के लिए बालक के संज्ञान पर बल देना। ऑप्शन बी है अधिगम के लिए सूचना प्रक्रम पर बल देना। ऑप्शन सी है अधिगम के लिए दूसरों से सहयोग पर बल देना। ऑप्शन डी है अधिगम के लिए अनुभवों पर बल देना। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अधिगम के लिए दूसरों से सहयोग पर बल देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के अनुसार एक बालक की नैतिक विकास के कौन से स्तर में वह नैतिक मूल्यों का आंतरिकरण प्रदर्शित नहीं करता और बालक के नैतिक तर्क बाह्य पुरस्कार और दंड से नियंत्रित रहते हैं? ऑप्शन ए है पूर्व परंपरागत, ऑप्शन बी है परंपरागत, ऑप्शन सी है पश्च परंपरागत, ऑप्शन डी है सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए पूर्व परंपरागत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बालक जो किसी एक विशेषता में उच्च और निम्न है, बाद के वर्षों में भी इसी तरह का रहता है। यह कथन निम्न के महत्व को बल देता है। ऑप्शन ए है अनुवांशिकी के, ऑप्शन बी है वातावरण के, ऑप्शन सी है अनुवांशिकी और वातावरण के, ऑप्शन डी है परिपक्वता के। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए अनुवांशिकी के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन चिंतन के विषय में गलत है? ऑप्शन ए है चिंतन में प्रतिमाएं और भाषा उपयुक्त होती है। ऑप्शन बी है चिंतन एक प्रकार की सूचना प्रकरण पराक्रम प्रक्रिया है। ऑप्शन सी है चिंतन संज्ञानात्मक प्रक्रिया समुच्चय सेट है। ऑप्शन डी है चिंतन और भाषा असंबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी, चिंतन और भाषा असंबंधित नहीं संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न चिंतन की गहन प्रकार की शैली को प्रोत्साहित करता है? ऑप्शन ए है आधा का प्रतिलोम क्या होता है। ऑप्शन बी है न्यूनतम अभाज्य संख्या क्या है। ऑप्शन सी है आधी मात्रा में चाय बनाने के लिए कितना दूध प्रयोग करेंगे। ऑप्शन डी है योग व्यकलन का विलोम होता है कहने का क्या तात्पर्य है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी योग व्यकलन का विलोम होता है कहने का क्या तात्पर्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी व्यवहारिक विशेषता व्यक्ति के अभिप्रेरित व्यवहार से संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए है अर्जित, ऑप्शन बी है निर्दिष्ट, ऑप्शन सी है पृथक, ऑप्शन सी डी है सतत जिसको लगातार कहा जाता है। राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी पृथक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतत और व्यापक मूल्यांकन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन ए है यह विद्यालय आधारित मूल्यांकन है। ऑप्शन बी है इसमें विद्यार्थियों के सभी पक्ष सम्मिलित होते हैं। ऑप्शन सी है इसमें निदानात्मक मूल्यांकन सम्मिलित नहीं है। ऑप्शन डी है इसके लिए औपचारिक और अनौपचारिक दोनों प्रविधियां प्रयोग की जाती हैं। राइट आंसर आ जाएगा आपके पास ऑप्शन सी, इसमें निदानात्मक मूल्यांकन सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञानी द्वारा प्रस्तावित अधिगम का पदानुक्रमिक उच्चतम स्तर है। ऑप्शन ए है समस्या समाधान अधिगम, ऑप्शन बी है सिद्धांत अधिगम, ऑप्शन सी है संप्रत्यय अधिगम, ऑप्शन डी है कौशल अधिगम। राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए समस्या समाधान अधिगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण नहीं है? ऑप्शन ए है दुश्चिंता, ऑप्शन बी है उपलब्धि की आवश्यकता, ऑप्शन सी है आकांक्षा स्तर, ऑप्शन डी है प्रशंसा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी प्रशंसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगमकर्ताओं की व्यक्तिगत विभिन्नताओं की पूर्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा चरण वांछनीय नहीं है? ऑप्शन ए है व्यक्तियों की योग्यताओं का सही आकलन करना, ऑप्शन बी है व्यक्तिपरक अनुदेशन देना, ऑप्शन सी है सामाजिक आर्थिक स्तर की पहचान करना, ऑप्शन डी है विशिष्ट प्रतिभाओं की पहचान करना। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सामाजिक आर्थिक स्तर की पहचान करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास के पक्ष जैसे कि शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और संवेगात्मक निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया से विकसित होते हैं? ऑप्शन ए है पृथकता से, ऑप्शन बी है आंशिकता से, ऑप्शन सी है यादृच्छिकता से, ऑप्शन डी है समग्रता और साकल्यता से। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी समग्रता और साकल्यता, जिसको संपूर्णता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक की विवेचना तार्किक नहीं है और यह अंतर्ज्ञान पर आधारित है, न कि व्यवस्थित तर्क पर। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की यह अवस्था कहलाती है। ऑप्शन ए है संवेदीगामक काल, ऑप्शन बी है पूर्व क्रियात्मक काल, ऑप्शन सी है मूर्त क्रियात्मक काल, ऑप्शन डी है औपचारिक क्रियात्मक काल। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी पूर्व क्रियात्मक काल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता वंचित बालक की नहीं है? ऑप्शन ए है जीवन की आधारभूत आवश्यकताओं की अपर्याप्तता को झेलना, ऑप्शन बी है आधारभूत और सार्वभौमिक अधिकार प्रदान कराना, ऑप्शन सी है भावी मनोशैक्षिक समस्याओं का संकट, ऑप्शन डी है उसकी स्वाभाविक दर से विकास के अवसरों से वंचित रखना। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आधारभूत और सार्वभौमिक अधिकार प्रदान कराना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुबुद्धि सिद्धांत के प्रवर्तक कौन थे? ऑप्शन ए है हावर्ड गार्डनर, ऑप्शन बी है अल्फ्रेड बीने, ऑप्शन सी है E L Thorndike, option D है J P Guilford. Right answer हो जाएगा option A Howard Gardner. Next question है, अधिगमकर्ताओं के सतत और व्यापक मूल्यांकन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए है संकलित आकलन औपचारिक आकलन कहलाता है, ऑप्शन बी है संकलित आकलन अनौपचारिक आकलन कहलाता है, ऑप्शन सी है संकलित आकलन अनुदेशन प्रक्रिया के दौरान होता है, ऑप्शन डी है संकलित आकलन विद्यार्थियों की कठिनाइयों के निदान पर बल देता है। राइट आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी संकलित आकलन औपचारिक आकलन कहलाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अधिगम की कौन सी परिस्थिति बाल केंद्रित शिक्षा पर आधारित नहीं है? ऑप्शन ए है समस्या आधारित, ऑप्शन बी है अन्वेषण, ऑप्शन सी है निर्देशित अन्वेषण खोज, ऑप्शन डी है प्रदर्शन। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी प्रदर्शन। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।